इस क्वेश्चन आपसे बोला गया है कि लॉ ऑफ photochemical equivalence का यूज करते हुए आपको बताना है energy in ergs per mole, यानी सिंपली क्या करना है आपको सीजीएस यूनिट्स में आपको बताना है एनर्जी एक मोल फोटोन पार्टिकल का इन टर्म्स ऑफ लैम्डा। तो क्या होगा, हम सिंपली पुट करेंगे एच सी बाई लैम्डा और इसको एन ए से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसमें चूँकि सी जी एस वैल्यू दिया हुआ सारे कांस्टेंट का उसको यूज कर ले आप, तो एच का वैल्यू होगा 6.62 इंटू टेन पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, ठीक है। आपके सी का वैल्यू कितना होगा three into ten power ten, lambda को छोड़ दो लैम्डा में क्योंकि लैम्डा आपको के फॉर्म में आपको निकालना है, इंटू एन ए कर लो तो six point zero two into ten power twenty three कर लेना है आपको। तो टेन का पावर को जब आप क्लब करोगे ना तो इसको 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 जब करोगे तो आ जाएगा टेन पावर सिक्स, और इसको जब मल्टीप्लाई करोगे six point six two into three into six point zero two तो वैल्यू आ जाएगा hundred nineteen point five five के आसपास बाई लैम्डा। तो इसको और इस तो one point one nine five five ten to power eight बोल सकते हो बाई लैम्डा, और इसको आप राउंड ऑफ करके बोल सकते हो around one point one nine six into ten to power eight by lambda, और हमारा सॉल्यूशन जो मैच करेगा ऑप्शन ए के साथ मैच करेगा। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एंड कैलकुलेशन प्रोसेस। तो इस तरह के कैलकुलेशन प्रोसेस को कैसे सॉल्व करना है उसको भी आप ऑब्जर्व कर सकते हो ड्यूरिंग सॉल्यूशन देखते हुए। तो ये था इस क्वेश्चन का एनालिसिस। मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।